आज में रिवीव करने जा रहे हूं बायोटिक के तरफ से बायो वालाट प्यूरिफाइंग पॉलशिंग स्क्रब तो चलिए इसका रिवीव स्टार्ट करते हैं सबसे पहले जो इसका अच्छा बात है यह नॉर्मल टूस ट्राइब स्किन वालों के यह है इसकी Pryce 200 रूपी है 4 50 G्ams ऑफ प्रड़्यक यह जिव प्रडक्त यह बायोटिक के तरफ से और बायोटिक परड़क्त है और नाशरल होता है 100% और गानिक होता और प्रेजरवेटिव फ्री होता है इस प्रड़क यह हैजो की ऑलनिटॉइल में प्रेसेंट रहता है इसमें नीम के अट्स्ट्राक्ट भी है, फैनुग्रीक है, जो हमारे स्किन को पॉलिश करने में हेल्प करता है, इस प्रोडक्ट में, वॉलनट बार्ख है, सनफ्लार ओईल है, मेथि सीथ है, पुदीना लीफ है, नीम चाय है, जो कि हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छा उत स्किन को पॉलिश करने में हेल्पफुल है, तो इसको अंदर से भी बड़ खोल के रेख लेते हैं, इस अप खोल लेते हैं, खोलते ही हैं, आप यापको दिख रहा होगा है, आप हंड़ेड पसेट अरवेधिक का स्ट्राम लगा हुआ है, बोटैनिकल एट्स ट्राक हंड़ पसंद से बना हुआ है, इसका आप आप आगे से कुछ ऐसा दिखते हैं, आप में लिखा हुआ है, पीछे में से कैसे यूक्स करना है, वो लिखा हुआ हुआ है, और आप इस प्रोड़क को www.biotic.com से भी खरीच सकते हैं, अंदर से दिख लेते हैं, इसका याप एक लिपती अब लिखा है, इसका टेक्चुर बहुत ही अच्छा है, इसका स्मेल ऑजय स्रेम को आप भी बहुत ही अच्छा यह अब मैं इसको आप लाए कर्के दिखा रहे ती हुँ अब देख सेके इसका टेक्सट् happiness कितना अच्छा है यहाल जाले इसे अप्लाई करने के लिए अपने हादों भी दो से तीन मिनटे तक यह मसाज करने हैं इसको जो कि पसे नहीं को फेस करना है कि प्रण यह दे प्रण ही नहीं रगणना है तो आपके फेस पर राशी भी आसा हमता है कोई से अपने फिल्स और ने के अलिया पे धीरे धीरे सर के और मुशनल मसाज करते हुए स्क्रब करने हैं हल्के हाथों साप इसे स्क्रब करेंगे ज्यादा देजी से आपको इसको स्क्रब नहीं करना है अब इसे धोलेंगे हम लोग 2-3 मिनट बार अपने हाथों को द्धोलिया हैं और देख सकते मेरे हाथ कितना पॉलिश दिख रहे अ कि इस क्रीम का जो टेक्शर है या काफ है हम नहीं करेंगा आपसे इस कि अथे में एक से दू बह उसे कर सकते हैं और यह वर हारम नहीं करेंगा यह जो स्क्रब है यह बहुत ही अच्छा है अपको अगर आपके रिव्यू अच्छा लगा हो बायो टिक के तरफ से जो बायो वानट प्यूरिफाइंग पॉलिशिंग स्क्रब था जो कि नॉर्मल टो ड्राइ स्किन के लिए तो आप इसे लाइक शेयर और सब्सक्रेब जरू यह बाया मंकल